आज अपन बात कर रहे हैं Unit of K, यानी कि स्पेसिफिक रेट ऑफ रिएक्शन, यानी कि स्पेसिफिक रिएक्शन रेट जो है उसकी क्या करनी है अपने को, यूनिट फाइंड आउट करनी है। अपने को पता है कि के जो है वो डिपेंड करता है किसके ऊपर, तो अपन बोलते हैं K depend upon order of reaction, उसी के ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि कंसंट्रेशन को अपन ने कल जब वन वन लिया था तो उस समय बात करी थी कि स्पेसिफिक रेट ऑफ रिएक्शन बात कर रहे थे। इसका मतलब ये किसके ऊपर डिपेंड है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के ऊपर। तो अच्छा बताओ के is equal to क्या हो जाएगा, आर ओ आर तो लिखते थे अपन, के कंसंट्रेशन ऑफ ए और बी, ये लिखते थे अपन, ये ऊपर ले लेते थोड़ा सा, ठीक है। इसका मतलब के is equal to क्या हो गया, तो के is equal to लिख सकते हैं R O R upon concentration of A और concentration of B. Clear. Unit mention करिए, रेट ऑफ रिएक्शन की यूनिट क्या है अपन ने पढ़ रखी पहले से, मोल क्या है, mole litre inverse second inverse. और ए की कंसंट्रेशन की यूनिट क्या होती है, मोल पर लीटर, और बी अगर है तो इसकी भी क्या यूनिट हो गई, mole per litre, mole per litre, mole per litre. कोई दिक्कत नहीं है आज तक तो। सॉल्व करो, तो सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, mole litre inverse second inverse, और नीचे इन ये तो मैंने ए और बी लिया, हो सकता है सी भी हो डी भी हो, तो बहुत सारे होंगे, तो क्या कर सकते हैं अपन, मोल पर लीटर की power N, number of reactant जितने भी हैं उनकी सबकी आ जाएगी। इस टर्म को ऊपर ले जाएंगे तो क्या कह सकते हैं अपन, mole per litre one minus N, क्योंकि एक तो ऊपर से ही है और उन ऊपर चला गया तो वन माइनस एन, और क्या आ गया सेकेंड इनवर्स। क्लियर। अब यहाँ एन की वैल्यू जैसे जैसे अपन चेंज करते जाएंगे वैसे वैसे ये यूनिट्स भी चेंज होती जाएगी। फॉर एग्जांपल जैसे अपन ने ऑर्डर ऑफ रिएक्शन की बात करी तो ये एन क्या है, तो एन is equal to तो है order of reaction, order of reaction. अगर हमारे को कहे कि जीरो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन यानी कि एन की वैल्यू जीरो रख दी तो रिएक्शन की रेट कैसी हो गई, जीरो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो उस कंडीशन में एन की वैल्यू क्या रखनी पड़ेगी हमारे को, जीरो। तो एन की वैल्यू जीरो रखेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, एन की वैल्यू जीरो तो one minus zero, one minus zero का मतलब सेम एज it is. तो इसकी यूनिट हो जाएगी, यहाँ मैं यूनिट लिख देता हूँ, यूनिट क्या हो जाएगी, mole litre inverse second inverse. याद रह जाएगी बात। अगर मैंने यहाँ वन लिखा तो ये क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑर्डर ऑफ रिएक्शन।
भाई एन की वैल्यू अगर वन है तो वो कौन से ऑर्डर की रिएक्शन हो जाएगी? फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। और ये फर्स्ट लिखा एन की वैल्यू जब वन रखेंगे तो one minus one is equal to zero और ये पूरी टर्म गायब और यूनिट क्या हो जाएगी? Second inverse. मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये यूनिट से भी अपने को पूछ सकते हैं कि ये यूनिट आई है और आपको rate of order of reaction find out करो। क्लियर? तो ये बहुत काम आने वाली चीज़ है। एन की वैल्यू जब अपन ने टू लिखी तो अपन ने क्या लिखा? सेकेंड ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। बताओ वन माइनस टू करेंगे तो कितनी वैल्यू आ जाएगी? Three by two, sorry minus one, one by two, one minus two करेंगे तो कितनी आ जाएगी? माइनस वन, और माइनस वन करेंगे और पलट को ऊपर जाएगी तो क्या हो जाएगी? मोल, लिखो mole per litre minus one और सेकंड इनवर्स, और पलट के ऊपर चली जाएगी तो क्या कहेंगे अपन? Mole inverse litre second inverse. भी चेंज हो जाएगा ना, माइनस वन लिख रहा है, याद रह जाएगी बात? एनी प्रॉब्लम? अब आप लोग हाफ ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के लिए लिख के बताना, ये हाफ, तो जब इसकी वन की वैल्यू हाफ रख लेंगे, एन की वैल्यू हाफ रख लेंगे तो one minus one by two, और इसको सॉल्व करके आप ऑर्डर ऑफ रिएक्शन की यूनिट्स फाइंड आउट कर सकते हो। क्लियर? ये कहाँ पर काम आने वाली है उसके लिए एक मैं न्यूमेरिकल देता हूँ, उसको सॉल्व करना। क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, if K is equal to three into ten raise to power minus three litre inverse litre square mole inverse square minus two और second inverse, then find out the order of reaction. इसके लिए order of reaction find out करो। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमारे को, हमको पता है कि nth order के लिए हमारी जो वैल्यू है वो क्या है, moles per litre one minus N और सेकंड इनवर्स। क्लियर? यहाँ पर जो ये वैल्यूज़ दे रखी ना, ये वैल्यूज़ केवल और केवल कंफ्यूज करने के लिए दे रखी है। ठीक है भाई, क्या यूनिट आ रही है हमारी, हमारी जो एक्चुअल में यूनिट आ रही है वो क्या आ रही है, मोल पर लीटर, ये भी स्क्वायर ये भी स्क्वायर, तो क्या हो गया स्क्वायर, और ये माइनस टू, क्योंकि ये पलट के गई है वो इससे बात है, ये माइनस टू आ रहा है तो ये माइनस का टू और सेकंड इनवर्स। क्लियर? अब तो सॉल्व कर सकते हो, सेकंड इनवर्स से सेकंड इनवर्स कैंसिल, ये सबसे ये सब कैंसिल, तो किसके बराबर हो गया one minus N is equal to minus के टू, तो एन इज इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारे पास थ्री, यानी कि थ्री वैल्यू आई है एन की वैल्यू, तो इसको बोल सकते हैं ये थर्ड ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगी। क्लियर? याद रह जाएगी बात? अगर यहाँ तक समझ में आया हो, नहीं आया तो दोबारा से वीडियो देखना, समझ में आ जाएगा, नहीं आया तो मेरे से डाउट पूछ लेना। ठीक है, अब मैं एक क्वेश्चन देता हूँ, आप खुद सॉल्व कर, करके उसको प्रैक्टिस करना। ठीक है, एक क्वेश्चन और दे रहा हूँ, उतार लिया आप लोगों ने, पॉज करके उतार लेना। ठीक है, एक क्वेश्चन लिखो, two A plus three B gives products, ठीक है। अब इसके लिए एक्सपेरिमेंटर से order of reaction with respect to A आई हमारी टू, और order of reaction with respect to B is I minus one, ठीक है। यानी कि ए के रेस्पेक्ट में कहा तो ये दो गुना इंक्रीज हो रही थी, और बी की कंसंट्रेशन को मैंने इंक्रीज किया तो product rate of reaction minus one में घट रही है। भाई डिक्रीज होगी तो अपन क्या लिखेंगे, माइनस वन। अब इसके लिए आपको लिखनी है write rate law of expression या रेट लॉ एक्सप्रेशन एक ही बात है, कुछ भी कह दो, रेट लॉ लिखना है कुल मिला के। फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड है calculate order of reaction. Clear? अगर इतना पोर्शन हो जाता है आपसे, ठीक है, तो इसके बाद में एक क्वेश्चन और देता हूँ, उसके इसी के साथ में आगे वो चलेगा। मैं सॉल्यूशन करवाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, अगर नेक्स्ट वीडियो में मैं सॉल्यूशन करवाऊंगा, ठीक है भाई। आप लोग इसको सॉल्व करने की कोशिश करना, अगर नहीं आएगा तो अपन नेक्स्ट में बातचीत करेंगे ही करेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। What is the effect on rate when, अगर मैं concentration of A is double, जब मैं कंसंट्रेशन ऑफ ए को मैं डबल कर दूंगा तो क्या होगा? उसके लिए पहले आपको ऑर्डर ऑफ रिएक्शन या रेट लॉ तो लिखना पड़ेगा। जब आप रेट लॉ लिख लोगे तो ये भी सॉल्व होने लग जाएंगे, ठीक है। कोशिश करना, नहीं तो अपन नेक्स्ट वीडियो में तो बात कर ही रहे हैं। बी is half, बी को क्या कर दिया अपन ने, हाफ कर दिया। और थर्ड बात करूंगा मैं, concentration of A and B both are double, दोनों की कंसंट्रेशन को मैंने अगर इंक्रीज किया तो क्या होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन सॉल्व करो। Thank you.